हेलो प्यारे साथियों, आप सभी को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। और आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jobs 4U में। दोस्तों आज मैं एमसीक्यू फॉर्मेट की इस, इस सीरीज़ में आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ जियोग्राफी के, इंडियन जियोग्राफी के काफ़ी सरल और महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन और जो FCI watchman के पर्सपेक्टिव से, परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। बाकी किसी क्वेश्चन में अगर आपको संदेह होता है, कोई शक या फिर डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में उसका आंसर ज़रूर राइट डाउन ज़रूर करिएगा। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। और चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को एंड तक देखने के बाद चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को हो सके तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रवासन के पुल कारकों में से है। यहाँ पे मतलब पुल फैक्टर ऑफ माइग्रेशन, तो आपको इसमें कौन सा उसका कारक है प्रवासन के पुल कारकों में से है, आपको वो बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन आप पढ़ लीजिए। तो इसका सही आंसर चलिए देख लेते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि जीवन की सुरक्षा जो है प्रवासन के पुल कारकों में से एक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी सॉरी निम्नलिखित में से किस राज्य में दीपोर बिल नामक रामसर वेटलाइट है ना, वेटलैंड साइट है। आपको बताना है कि किस राज्य में दीपोर बिल, बड़े ध्यान से सुनिएगा, दीपोर बिल नामक रामसर वेटलैंड साइट है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number three जो इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि असम में स्थित है क्या दीपोर बिल नामक जो रामसर वेटलैंड है वो। अगला सवाल है, अगला सवाल है यहाँ पे सिंगूर बांध किस नदी पर बनाया गया है। देखिए पहला क्वेश्चन, पहला से दूसरा क्वेश्चन आप लोगों को लगा होगा कि काफ़ी टफ है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्वेश्चन क्वेश्चन जो है कई हिसाब से पूछे जा सकते हैं। जैसे कोई कोई बोल रहे थे कि क्या एट्थ स्टैंडर्ड है, मतलब देखिए जो एट्थ स्टैंडर्ड का जो एग्जामिनेशन है ना, जो FCI watchman का, वो एक्स सर्विसमैन वालों के लिए जाके, बाकी जो भी फ्रेशर जो अप्लाई करे होंगे वो टेंथ लेवल पे के होंगे। तो आजकल एसएससी लेवल का क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो जितने भी क्वेश्चन है वो कम से कम ज़्यादा तो नहीं, लेकिन एसएससी एमटीएस लेवल का रहे तो आप लोग को काफ़ी मतलब काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन है कि सिंदूर बांध किस नदी पर बनाया गया है। तो सिंगूर बांध जो है बनाया गया है आपके आ, मंजीरा बांध पर, है ना, मंजीरा नदी पर बनाया गया है आपका सिंगूर बांध। तो ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल सुनिए कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर गंगा नदी भागीरथी हुगली नामक अपने वितरण को बनाने के लिए द्विविभाजित करती है। आपको बताना है कि गंगा नदी जो है आ, है ना, किस स्थान पर भागीरथी हुगली नामक अपने आ, स्थान का वितरण के लिए द्विविभाजित करती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू फरक्का। फरक्का स्थान पर जो है जो भागीरथी हुगली जो है, है ना, गंगा नदी वहाँ पे अपना द्विभाजित कर लेती है। अगला सवाल सुनिए कि दारमा और ब्यांस, है ना, दारमा और ब्यांस ब्यांस घाटी को जोड़ने वाला दर्रा खाली स्थान है। आपको बताना है कि जो दर्रा मतलब जो दारमा और है ना जो ना क्या बोलते हैं दारमा और व्यास घाटी को जोड़ने वाला जो आपका दर्रा है, जो पास है, वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number one Sinla. Okay, Sinla pass जो है, सिनला दर्रा जो है दारमा और ब्यास जो घाटी है उसको जोड़ती है। अगला सवाल यहाँ पे, प्रसिद्ध कैलाश मानसरोवर यात्रा खाली स्थान से होकर गुजरती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। मुझे लगता है कि आप लोग ऐसे ही क्वेश्चन का उम्मीद कर रहे थे या फिर इंतजार था आप लोग को बहुत दिनों से कि प्रसिद्ध कैलाश मानसरोवर यात्रा खाली स्थान से होकर गुजरती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ऑप्शन नंबर टू लिपुलेख दर्रा से होकर गुजरती है। कौन सा? कैलाश मानसरोवर जो यात्रा है वो है ना। अगला सवाल है यहाँ पे, मध्य प्रदेश में महिला साक्षरता दर कितने प्रतिशत बढ़ी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि आठ दशमलव नौ प्रतिशत बढ़ी है मध्य प्रदेश में महिला महिला साक्षरता दर। अगला सवाल है यहाँ पे, हिमालय में खाली स्थान मुख्य समानांतर पर्वतमाला है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री यानी ऑप्शन नंबर टू यानी कि तीन, हिमालय में तीन मुख्य समांतर पर्वतमाला है। अगला सवाल यहाँ पे सुनिए कि पौधों के बीच की अनाच्छादित जमीन को भूसे की तरह कार्बनिक पदार्थ की एक परत से ढका जाता है, यह मिट्टी की नमी को बनाए रखने में मदद करता है। यह कौन सी प्रक्रिया है? काफ़ी अच्छे से सुनिएगा, इस क्वेश्चन को समझिएगा कि पौधों के बीच की अनाच्छादित जमीन को भूसे की तरह कार्बनिक पदार्थ की एक परत से ढका जाता है, यह मिट्टी की नमी को बनाए रखने में मदद करता है। यह प्रक्रिया कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर थ्री, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मल्चिंग या फिर पलवार बोलते हैं। तो यह जो टोटल प्रोसेस होता है वो होता है आपका मल्चिंग पलवार। अगला सवाल है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का विंध्य श्रेणी से उद्गम होता है? आपको बताना है कि इनमें से जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से विंध्य श्रेणी, विंध्य पर्वत श्रेणी से किस नदी का उद्गम होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाए, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि बेतवा नदी का उद्गम होता है किससे? विंध्य श्रेणी के, जो विंध्याचल पर्वत श्रेणी के पर्वत से। अगला सवाल है यहाँ पे, महानदी खाली स्थान के पर्वतीय भूभाग से निकलती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि छत्तीसगढ़, है ना। और महानदी को ही छत्तीसगढ़ की जीवनदायिनी नदी भी कहा जाता है। आई होप ये सारा चीज़ आपको पता रहा होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है यहाँ पे, भारत में सबसे पहले हींग की हींग की खेती कहाँ शुरू की गई थी, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number three यानी कि हिमाचल प्रदेश के ठंडे रेगिस्तान में। तो हिमाचल प्रदेश के ठंडे रेगिस्तान में भारतवर्ष में सबसे पहले हींग की खेती जो है शुरू की गई थी। अगला सवाल है यहाँ पे कि खाली स्थान दक्षिण गंगा का दूसरा नाम है। देखिए भाई, ये क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन है, मतलब काफ़ी ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि दक्षिण की गंगा या फिर दक्षिण गंगा नदी का दूसरा नाम क्या है, है ना। तो डायरेक्टली पूछ दिया जाता है कि दक्षिण की गंगा किस नदी को कहा जाता है, या फिर है ना यहाँ पे एक और क्वेश्चन है कि दक्षिण गंगा नदी का दूसरा नाम क्या है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है, या फिर दक्षिण गंगा नदी का दूसरा नाम क्या है, गोदावरी है। अगला सवाल यहाँ पे है, है ना, अगला सवाल यहाँ पे पूछा गया है the Tropic of Cancer does not pass through which of the following state. यहाँ पे पूछा गया है कि जो आपका कर्क रेखा है, है ना, जो कर्क रेखा है वो किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि जो मणिपुर है, है ना, वहाँ से जो है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि जो कर्क रेखा है वो होकर गु-, नहीं गुजरती है। अगला सवाल यहाँ पे पूछा गया है कि मुख्य भूमि, मुख्य भूमि भारत के सबसे दक्षिण बिंदु का अक्षांश क्या है, है ना। आपको बताना है कि मुख्य भारत, मुख्य, मुख्य भूमि भारत के सबसे दक्षिण बिंदु का अक्षांश क्या है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि आठ डिग्री, है ना। अगला सवाल यहाँ पे निम्नलिखित में से किस राज्य से जूरी नदी गुजरती है? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर जूरी नदी गुजरती है, तो जूरी नदी गुजरती है आपके गोवा से, यानी कि आंसर ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल यहाँ पे है, हिमालय की नदियों द्वारा लाए, लाए गए ताजे जलोढ़ का जमा उत्तरी मैदानों में खाली स्थान बेल्ट बनाता है, है ना। एक बार फिर से सुनिएगा क्वेश्चन को, हिमालय की नदियों द्वारा लाए गए ताजे जलोढ़ का जमाव उत्तरी मैदानों में खाली स्थान बेल्ट बनाता है, तो ये बेल्ट बनाता है आपका कौन सा? खादर बेल्ट। ओके, तो अगला सवाल यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस राज्य में उमिया झील बारापानी झील के रूप में लोकप्रिय है, स्थित है? आपको बताना है कि उमिया झील किस राज्य में स्थित है, जिसे हम लोग किस नाम से जानते हैं और बारापानी झील के नाम से जो फेमस है, जो लोकप्रिय है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि मेघालय में स्थित है कौन सा? उमिया झील, जिसे हम लोग जो कि बहुत ही लोकप्रिय और फेमस है बारापानी झील के नाम से। अगला सवाल यहाँ पे सुनिए कि इनमें से कौन सी नदी एक प्रायद्वीपीय नदी नहीं है। ओके, एक बार फिर से सुन लीजिए क्वेश्चन को, इनमें से कौन सी नदी एक प्रायद्वीपीय नदी नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन महानंदा नदी जो है एक प्रायद्वीपीय नदी नहीं है। इसके अलावा जो तापी है, पेन्नार है, गोदावरी है, ये क्या है? एक प्रायद्वीपीय नदी है। अगला सवाल यहाँ पे है, बीहड़ आमतौर पर भारत के किस नदी बेसिन में पाए जाते हैं? बीहड़ आपको बताना है कि आमतौर पर भारत की किस नदी बेसिन में पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं आपके चंबल नदी बेसिन पे पाए जाते हैं आपके बीहड़, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा गर्त राष्ट्रीय जल मार्ग एक के रूप में नामांकित है या फिर नामित है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा गर्त है ना, जो कौन सा गर्त है जो राष्ट्रीय जल मार्ग के, जल मार्ग वन के रूप में नामित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि इलाहाबाद हल्दिया गर्त जो है राष्ट्रीय जल मार्ग एक के रूप में नामित है। अगला सवाल यहाँ पे है, कार्नोटाइट नामक खनिज किसका एक महत्वपूर्ण स्रोत है? आपको बताना है कि कार्नोटाइट नामक जो खनिज होता है वो किसका स्रोत होता है, महत्वपूर्ण स्रोत होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री यूरेनियम का जो प्रमुख स्रोत होता है कार्नोटाइट जो खनिज होता है वो। अगला सवाल यहाँ पे है कि बैरी गाजा ग्रीक नाम था, आपको बताना है कि बैरी गाजा किसका ग्रीक नाम था, तो ये था किसका नाम था? ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा बरूच का ग्रीक नाम क्या था? बैर, बैरी गाजा। अगला सवाल यहाँ पे सुनिए कि प्रस, है ना, प्रवासन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको चाहूँगा कि आप लोग वीडियो को पॉज करें, उसके बाद पढ़ें, उसके बाद इसका आंसर दें, है ना। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर यानी कि उपयुक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब लिख देते हैं प्रवासन के संबंध में कौन सा कथन, क्या क्या कथन दिया गया है। तो सबसे पहले कथन है कि जीवन के बेहतर गुणवत्ता के लिए कहीं जाना सामाजिक प्रवासन है। बिल्कुल, अगर आपको कहीं, अगर आपको खुद का ग्रोथ करना है, डेवलपमेंट करना है, तो कई बारी क्या हो जाता है, हमें बाहर या फिर माइग्रेट करना पड़ता है या फिर ट्रैवल करना पड़ता है, जाना पड़ता है और जिस जगह में हम लोग रह रहे हैं उसको छोड़ना पड़ता है। दूसरा क्या बोल रहे हैं, शुद्ध प्रवासन प्रवासियों और बाहरी प्रवासियों की संख्या में आ, कुल परिवर्तन। ओके, यहाँ पे शुद्ध प्रवासन की यहाँ पे परिभाषा दी गई है कि शुद्ध प्रवासन प्रवासियों और बाहरी प्रवासियों की संख्या में परिवर्तन है। उसके बाद तीसरा जो है दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार दिल्ली और मुंबई प्रवासियों को आकर्षित करने वाला चुंबक रहा है। बिल्कुल, जहाँ पे अच्छा रोजगार होगा, जहाँ पे जीवन गुजर बसर करने के लिए पर्याप्त संसाधन होंगे, आदमी वहीं पे ही तो ज़्यादा ट्रैवल करेगा, ज़्यादा माइग्रेट्स होगा। ओके, सो इसका आंसर आई होप आप सबको समझ में आ गया होगा। अगला सवाल है कि भारत के सबसे उत्तरी बिंदु का अक्षांश निकटतम खाली स्थान मिनट है। तो इसका आंसर मैं चाहूँगा आप सबने सही देना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि जो छत्तीस डिग्री है ना, छत्तीस डिग्री सॉरी सैंतीस डिग्री छः अंश है। ठीक है, तो इसका पहला, इसका ऑप्शन नंबर वन जो है सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, कोरबा कोलफील्ड भारत के खाली स्थान राज्य में आंसर मतलब स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, यानी कि छत्तीसगढ़ में स्थित है कोरबा कोलफील्ड। ओके, सो अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना नदी की सहायक नदी नहीं है। अब यहाँ से इसको बढ़िया से पढ़ लीजिएगा और अगर आपको अगर भारत का मैप याद आ रहा होगा तो आप इसका आंसर ज़रूर सही करेंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि जो सोन नदी है वो यमुना नदी की सहायक नहीं है। अगला सवाल यहाँ पे है, पौधों के बीज की अनाच्छादित, देखिए ये क्वेश्चन क्या है एक बार रिपीट हो चुका है, तो इसका आंसर आप लोग ज़रूर सही करेंगे। ओके, सो अगला सवाल यहाँ पे है, किस भारतीय राज्य को पांच नदियों की भूमि के रूप में जाना जाता है। ये क्वेश्चन तो और एकदम बच्चों वाला है, तो मैं चाह मैं मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि जो भी एफसीआई एग्जामिनेशन चाहे वेरियस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होंगे उनका इसका आंसर देना उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ईजी होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि पंजाब को पाँच नदियों की भूमि कहा जाता है। अब आप लोग बस इतना सा तकल्लुफ़ उठा लीजिए कि पाँच नदी कौन कौन सी है जिसके कारण पंजाब को पाँच नदियों की भूमि कहा जाता है। अगला सवाल है यहाँ पे, गारो पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है। तो देखिए भाई, जि, जिन्होंने छठ छठवीं की एनसीईआरटी पढ़ी होगी, जिन्होंने ज्योग्राफी और हिस्ट्री दोनों अच्छे से कंप्लीट करी होंगी, वो इनका आंसर बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। जो गारो की पहाड़ियाँ हैं वो मेघालय में स्थित हैं। अगला सवाल यहाँ पे है, भारत के किस बांध में गोविंद सागर झील नाम का जलाशय स्थित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, लगभग कई स्टेट एग्जामिनेशन में इस क्वेश्चन को तो डबल टिबल रिपीटेड पूछा जाता है। और तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, भारत में किस बांध में, भारत के किस बांध में गोविंद सागर झील नामक जो जलाशय है वो स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, भाखड़ा नांगल बांध पर बनाया गया है क्या, गोविंद सागर झील। अगला सवाल यहाँ पे है, कर्क रेखा खाली स्थान से नहीं गुजरती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, असम से होकर नहीं गुजरती है कर्क रेखा। बाकी जो राजस्थान, राजस्थान, गुजरात और त्रिपुरा, यहाँ से होकर आपकी जो कर्क रेखा है गुजरती है। अगला सवाल है यहाँ पे, पूर्वी घाटों की औसत ऊंचाई मीटर में क्या है? आपको बताना है कि पूर्वी जो घाटों की औसत ऊंचाई क्या है, आपको मीटर में बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, छः सौ से छः सौ दस मीटर तक की जो पूर्वी घाटों की औसत ऊंचाई मानी जाती है। अगला सवाल यहाँ पे है, गंगा नदी कहाँ पर मैदानी इलाके के ऊपर से बहने लगती है? आपको बताना है कि जो गंगा नदी है वो कहाँ पर मैदानी इलाकों के ऊपर से बहने लगती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, हरिद्वार में। आपको ऐसा देखने को मिलता है जहाँ पर गंगा नदी जो है मैदानी इलाकों के ऊपर से होकर बहने लगती है। अगला सवाल यहाँ पे है दोस्तों कि उस राज्य की पहचान कीजिए जिसके साथ तेलंगाना अपनी सीमा साझा नहीं करता है। बढ़िया ध्यान से सुनिए इस क्वेश्चन को क्या पूछा जा रहा है कि उस राज्य की पहचान कीजिए जिसके साथ तेलंगाना अपनी जो है सीमा साझा नहीं करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गुजरात के साथ में। बाकी छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र के साथ जो है तेलंगाना अपनी सीमा साझा करता है। अगला सवाल यहाँ पे है दोस्तों कि ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में खालिस्तान और बांग्लादेश में जमुना के रूप में जाना जाता है। बढ़िया सवाल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आप इसको मान सकते हैं कि ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में खालिस्तान और बांग्लादेश में जमुना के रूप में जाना जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number one, यानी कि तांग्स है ना, तो सांगपो के नाम से जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में, और बांग्लादेश में हम लोग जो ब्रह्मपुत्र नदी उसको जमुना के रूप में पुकारा जाता है या फिर कहा जाता है। ओके, सो आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगला सवाल सुनिए। अगला सवाल है कि किस नदी में पूर्णा और वर्धा नाम की सहायक नदियां हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि गोदावरी नदी में पूर्णा और वर्धा नाम की सहायक नदियां हैं। अगला सवाल है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ बिहार अपनी सीमाओं को साझा नहीं करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि मध्य प्रदेश के साथ जो है बिहार अपनी जो सीमा है वो साझा नहीं करता है। अगला सवाल यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number one, यानी कि जो नेपाल है जो अपनी सीमा असम के साथ शेयर नहीं करता है, बाकी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और बिहार के साथ अपना जो है बॉर्डर ये शेयर करता है। अगला सवाल यहाँ पे है, अमरकंटक पठार से किस नदी की उत्पत्ति होती है? तो अमरकंटक पठार से उत्पत्ति होने वाली उत्पन्न होने वाली नदी का नाम है नर्मदा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। अमरकंटक पठार से नर्मदा नदी का जो है उत्पत्ति होती है। अगला सवाल है प्यारे साथियों, निम्नलिखित में से किस शहर में केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का प्रधान कार्यालय स्थित है? अब मैं ये चाहूँगा कि इसका आंसर कोई भी गलत नहीं करेगा कैंडिडेट, और खास करके जिन्होंने आईसीएआर टेक्नीशियन का जो पेपर दिया था वो तो खास करके इसका आंसर कभी गलत दे ही नहीं सकते। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number four, यानी कि कटक में स्थित है क्या भारत मतलब शहर है ना, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान। अगला सवाल है यहाँ पे दोस्तों, नीलगिरी पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियों की दक्षिणी छोर की दर्रा का नाम क्या है? आपको बताना है कि नीलगिरी पहाड़ियों की जो दक्षिणी छोर में जो दर्रा स्थित है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे नाम से जाना जाता है पालकक्काड़ दर्रा। ओके, पालकक्काड़ दर्रा के नाम से जाना जाता है नीलगिरी पहाड़ियों की जो दक्षिण छोर में जो दर्रा स्थित है। अगला सवाल है, पीटमांड है ना, पीटमांड मैदानों में मुख्य रूप से किस प्रकार की मिट्टी डुयर्स, चोस और तराई में पाई जाती है? आपको बताना है कि पीटमांड मैदानी मैदानों में मुख्य रूप से किस प्रकार की मिट्टी जैसे डुअर्स, चोस और तराई में पाई जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। अगला सवाल है प्यारे साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है? आपको बताना है कि हिमाचल प्रदेश में जो दर्रा स्थित है उसका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि लेपचाला, है ना, लेपचाला दर्रा कहा जाता है जो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। देखिए क्वेश्चन वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है, लेकिन मैं बता रहा हूँ दोस्तों, आप भरोसा करिए, अगर दर्रा नदी जितने भी मैं अभी एमसीक्यू करा रहा हूँ, अगर आप उसको डेडिकेटेड होकर फॉलो कर रहे हैं ना, तो सही बता रहा हूँ पाँच से छः क्वेश्चन आप लोग आराम से अटेम्प्ट करेंगे। अगर इन्हीं में से कोई क्वेश्चन आता है तो आपसे हंड्रेड परसेंट मान के चलिए आप बिल्कुल भी क्वेश्चन को मिस आउट नहीं करेंगे, आप ज़रूर वहाँ पे हंड्रेड आओ मतलब उसको हंड्रेड एंड परसेंट श्योर रही कि आप लोग ज़रूर उसको सही करेंगे। अगला सवाल यहाँ पे है, राजस्थान में, राजस्थान के किस जिला में सिंचित किसी कृषि भूमि सबसे अधिक अधिक है, है ना। आपको बताने कि राजस्थान के किस जिला में सिंचित कृषि भूमि सबसे अधिक है दो हज़ार नौ और दस के अनुसार, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गंगानगर जिला में। ओके, सो अगला सवाल यहाँ पे है, दिल्ली में कितने जिले हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ग्यारह जिले हैं दिल्ली में। भारत में सबसे बड़ा कोयला भंडार खाली स्थान में है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number four, Jharkhand में स्थित है भारत का सबसे बड़ा कोयला भंडार। अगला सवाल है यहाँ पे, मध्य प्रदेश के किस जिले में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या एक प्रतिशत से कम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number option number three, Bhind और मुरैना जिला में, है ना। मध्य प्रदेश का एक ऐसा एक ऐसा जिला है जहाँ पे अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या जो है एक प्रतिशत से कम है। अगला सवाल है, तो दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट MCQ Question. उम्मीद करता हूँ आज के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को पसंद आए होंगे। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक उसका वेट करिएगा और कोई शक और कोई डाउट होता है ना तो प्लीज़ कमेंट्स में राइट डाउन जरूर करिएगा। और चैनल में यार पहली बार विजिट किए हो तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और किसी भी प्रकार से आप लोग को कोई चार्जेस नहीं मांगा जाता मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अगर, अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा है उसके लिए तहे दिल से आप लोग का शुक्रिया। तो चलिए यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सबको bye bye, have great day, जय हिंद, वंदे मातरम।